नमस्कार, जय हिंद। Subharti Diary के इस एपिसोड में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे धरती के भगवान की। जी हाँ, धरती के भगवान यानी कि डॉक्टर्स। चूँकि आज नेशनल डॉक्टर्स डे है, तो इस मौके पर डॉक्टर्स डे क्यों मनाया जाता है और इस बदलते मौसम में हमें अपने सेहत का कैसे ख्याल रखना है, इस मुद्दे पर बात करने के लिए Subharti Diary के स्टूडियो में मौजूद हैं स्वामी विवेकानंद सुभारती विश्वविद्यालय के नेताजी सुभाष चंद्र बोस सुभारती मेडिकल कॉलेज की पैथोलॉजी डिपार्टमेंट में professor and HOD doctor Anjali Khare ma'am. Anjali ji, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
अंजलि जी, सबसे पहले तो डॉक्टर्स डे की आपको बहुत बहुत बधाई, शुभकामना। सबसे पहला सवाल,
हाँ जी।
आखिर नेशनल डॉक्टर्स डे कब से और क्यों मनाया जाता है?
हाँ, ये जो नेशनल डॉक्टर्स डे है ये 1991 से मनाया जाता है और इस दिन का के बारे में विशेष ये है कि ये डॉक्टर बी सी राय रॉय को याद करते हुए हम मनाते हैं। ये इसमें बड़े संयोग की बात ये है कि डॉक्टर बी सी राय का जन्मदिन और उनकी पुण्यतिथि दोनों ही एक जुलाई को पड़ती है। उनका जन्म एक जुलाई अठारह सौ बयासी में हुआ था और उनकी मृत्यु इसी दिन एक जुलाई उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। उन्होंने चिकित्सा के क्षेत्र में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। वो एक राजनीतिज्ञ थे और आज़ाद भारत में वो जो है कल बंगाल, पश्चिमी बंगाल के मुख्यमंत्री रहे।
दूसरे मुख्यमंत्री भी रहे थे।
हाँ जी, मुख्यमंत्री रहे और जब तक जब उनकी मृत्यु हुई तब भी वो मुख्यमंत्री के पद पर रहे।
जी
और इस दिन नेशनल डॉक्टर्स डे पे इस दिन हमारे देश में राष्ट्रपति द्वारा जो इस चिकित्सा क्षेत्र के में जिनका योगदान है उनको बीसी रॉय अवार्ड भी दिया जाता है।
जी,
तो ये इस दिन की विशेषता है।
बहुत अच्छी जानकारी। डॉक्टर बीसी रॉय भारत के स्वाधीनता संग्राम के एक सेनानी थे, जैसा मैम ने हमें बताया, डॉक्टर अंजलि जी ने। और उसके साथ साथ वो शिक्षाविद भी थे, चिकित्सा शिक्षा में भी उन्होंने अपना अतुल्य योगदान दिया। 1976 में डॉक्टर बीसी रॉय जी को भारत का सर्वश्रेष्ठ सम्मान जो है भारत रत्न, उससे उनको नवाजा गया और उनके ही जन्मदिन के और पुण्यतिथि, ये जो संयोग है, इस संयोग को मनाने के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे में इस दिन की शुरुआत हुई। आज हम डॉक्टर्स को नेशनल डॉक्टर्स डे पर सलाम करते हैं। ये तो डॉक्टर्स डे की कहानी है।
जी।
मैम, जैसा कि जुलाई शुरू हो गया, बरसात का मौसम शुरू हो गया है, ऐसे में बीमारियां भी बहुत पनपती हैं, बहुत तरह के जो बैक्टीरियल या सीजनल प्रॉब्लम्स हम कह सकते हैं वो होती हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसमें हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि हम लोग स्वस्थ रह सकें? एक आम व्यक्ति जो है वो अपने आप को अपने खान पान में और अपने आसपास में किस तरीके की चीज़ों का ध्यान रखे जिससे कि उसके सेहत पर कोई बुरा असर ना पड़े।
हाँ, ये एक्चुअली अभी जो मौसम चल रहा है उससे संबंधित बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपका। एक तो ये है कि बरसात के मौसम में जो ये ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है, जिसे हम आर्द्रता कहते हैं, बहुत ज़्यादा होती है, जो कि फेवरेबल होती है बहुत सारे वायरसेस और बैक्टीरिया को को पनपने के लिए। तो और साथ साथ इसमें इस मौसम में हमारी इम्यूनिटी थोड़ा सा कम हो जाती है, तो इसलिए हम हमारे को चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं इन्फेक्शन पकड़ लेने के। तो इसमें कुछ चीज़ें हैं जिनका हमें मुख्यतः ध्यान रखना चाहिए। एक तो सबसे पहले है उचित खान-पान। उचित खान-पान के विषय में मैं बहुत ज़ोर दे के कहना चाहूँगी, मैं पैथोलॉजिस्ट हूँ, मैं एलोपैथी डॉक्टर हूँ। चाहे एलोपैथी हो, चाहे होम्योपैथी हो या आयुर्वेद आयुर्वेदा हो, हर एक का जो मेन बीमारियों से बचाव के लिए जो तरीका बताता है वो यही कि हमें अपना संतुलित आहार रखना चाहिए। तो बरसात के मौसम में हमें स्पेशली ये ध्यान रखना चाहिए कि हम संतुलित आहार लें और अपने आसपास सफाई रखें। बरसात के मौसम में ज़्यादातर जो बीमारियां होती हैं वो या तो गंदे पानी के सेवन से और या फिर होती है मच्छरों से। जैसे कि हम देखते हैं पिछले कई सालों से बरसात के मौसम में डेंगू बहुत ज़्यादा होता है और डेंगू के बारे में हम को बार काफ़ी बार टेलीविज़न पे भी हमको उसके बारे में काफ़ी ज्ञान दिया जाता है।
जी, डेंगू, मलेरिया इस तरीके की।
वो ये कि वो डेंगू का मच्छर जो है वो रुके हुए पानी में होता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपके ऐसा ना हो आपके लॉन में कोई एक मिट्टी का बर्तन हो जिसमें पानी भरा हुआ हो, तो उन सब का ध्यान रखें, मच्छरों को पनपने ना दें। दूसरा, मॉस्किटो नेट का इस्तेमाल करें, अगर मच्छर बहुत ज़्यादा है तो सोते वक्त मॉस्किटो नेट का इस्तेमाल करें और स्वच्छता रखें, अपने चारों तरफ स्वच्छता बनाए रखें और साथ साथ अपने पर्सनल हाइजीन उसका भी हमको ध्यान रखना चाहिए। हाथ फ्रीक्वेंटली हैंड वॉश करना चाहिए। तो ये सब कुछ आ, कुछ छोटे छोटे टिप्स हैं जिनको कि ध्यान रखकर हम इस मौसम में बीमारियों से थोड़ा अपना बचाव कर सकते हैं।
आपने खान पान के ध्यान की बात कही है, तो खान पान में हमें किस तरीके की चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए इस मौसम में और किन चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए, उनको छोड़ना चाहिए?
हाँ जी। देखिए, खान पान का एक जो है क्या कहते हैं बेसिक रूल ये है कि हमारे उसमें हमारे खाने में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, सब्ज़ी, फल, इन सब का मिश्रण होना चाहिए। स्पेशली जो हम अपनी सोसाइटी में देखते हैं या वो ये है कि हम लोग प्रोटीन का सेवन पे ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि जैसे हम बिल्डिंग बनाते हैं तो बिल्डिंग की मजबूती के लिए हम ये ध्यान रखते हैं कि उसमें सरिये बहुत अच्छे हों। उसका जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो लोहे का बना होता है, जिसके ऊपर फिर हम बाद में फिर ईंटें, सीमेंट लगा के हम एक अच्छी बिल्डिंग बनाते हैं। उसी तरह से हमारे शरीर का वो जो सरिया है वो है प्रोटीन। तो अगर प्रोटीन हमारी बॉडी में कम होगा और हम और बाकी चीज़ें संतुलित भी लेंगे तब भी एक फ्रेम नहीं मिलेगा उन चीज़ों को एक बॉडी को बनाने का, बांधने का।
बांध के रखने के लिए।
तो हमें प्रोटीन का ध्यान रखना चाहिए।
जी।
और प्रोटीन में जैसे आप लोग जैसे पता ही है कि दालें हैं, अनाज है, और जो लोग अंडा खाते हैं वो अंडे का सेवन कर सकते हैं, और जो मांस मछली खाते हैं तो वो उन से चीज़ों से प्रोटीन ले सकते हैं। पर प्रोटीन का बहुत ध्यान रखना चाहिए। हम जितना प्रोटीन लेंगे हमें ओल्ड एज में जाके वो प्रोटीन बहुत सहयोग देगा।
आपका तीन दशक से एक ज़्यादा ही लंबा अनुभव है एकेडमिक्स के साथ साथ क्लिनिकल प्रैक्टिसेस का।
हाँ जी। हम्म।
ऐसे में एक पैथोलॉजिस्ट के तौर पर अगर हम बात करें तो बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं और उनके लक्षण हैं जो अगर हमें पहले से जानकारी हो कि इस तरीके का लक्षण अगर हो रहा है तो हमें ये बीमारी हो सकती है, तो उसका अर्ली डायग्नोसिस या अर्ली ट्रीटमेंट हम कर सकते हैं। तो एक बहुत गंभीर समस्या आज के डेट में जो युवाओं के सामने आ रही है और ख़ासतौर से युवा वर्ग में वो हो रही है बहुत अर्ली एज में, वो है कैंसर की बीमारी। तो एक पैथोलॉजिस्ट के तौर पर कैंसर की बीमारी का अर्ली डायग्नोसिस और अर्ली ट्रीटमेंट ये किस तरीके से संभव है और कैसे किया जा सकता है, इसके बारे में बताएं।
सही कहा आपने। पहले जब हम पढ़ते थे तो हम कैंसर ये था कि कुछ कैंसर किसी एक एज ग्रुप में होते थे, कुछ तरह के कैंसर, कुछ शरीर के कैंसर किसी दूसरे आयु वर्ग में होते थे। पर अब धीरे धीरे हम देखते हैं कि युवा वर्ग में भी हमें आ, कैंसर देखने के लिए मिल जाता है। तो उसमें आ, एक तो हमारे जो है वातावरण का बहुत बड़ा हाथ है, हमारे अपने जो है क्या कहते हैं डे लाइफस्टाइल का बहुत बड़ा हाथ है, और उसमें लाइफस्टाइल से रिलेटेड जितने फैक्टर्स होते हैं, स्मोकिंग है, अल्कोहलिज्म है, इन सब का तो हमें ध्यान रखना ही चाहिए कि इन सबसे अपने आप को दूर रखें।
लाइफस्टाइल।
उसके अलावा अर्ली डायग्नोसिस की जो आपने बात कही, उसमें ये है कि हमारा शरीर हमें खुद बताता है। हमारा शरीर के में जो भी कोई लक्षण अगर हो तो हमें उसे इग्नोर नहीं करना है। ये बहुत ही कभी-कभी दुख का विषय लगता है मुझे कि हम देखते हैं कि एक मरीज़ है, उसके चेहरे पे इतना बड़ा सा अल्सर बन गया है, तब वो ओपीडी में अपने आप को दिखाने के लिए आते हैं, तब वो इलाज के लिए आते हैं। और काफ़ी बार ये होता है कि चीज़ें तब तक इतनी बिगड़ चुकी होती हैं शरीर में कि उनका इलाज की एक सीमा होती है, एक सीमा तक ही किया जा सकता है। उसको हम ये नहीं कह सकते कि उसमें पेशेंट को कंप्लीट क्योर मिल जाएगा। हाँ।
तो मैम, जो लक्षण आपने कहा कि बॉडी हमें बताती है, तो ये लक्षण अगर संक्षिप्त में हम जानना चाहें कि लक्षण किस तरीके के हो सकते हैं जिनसे पता लगे या हमें ये समझ में आए कि ये शायद संभावित रूप से कैंसर का एक कारण है।
हम्म। हम्म। देखिए, वैसे तो कैंसर का जो जिस पार्ट का, बॉडी पार्ट का कैंसर है उसके हिसाब से लक्षण होते हैं, पर फिर भी एक आम तौर पे अगर किसी को कमज़ोरी लगनी शुरू होती है, चक्कर आने शुरू होते हैं, तो सबसे पहले अपने बेसिक इन्वेस्टिगेशंस कराने चाहिए, जिसमें कि खून की जांच आती है, पेशाब की जांच आती है, आप एक्सरे कराइए और अल्ट्रासाउंड कराइए, पेट में दर्द है तो अल्ट्रासाउंड कराइए।
जी। जी।
तो ये या जो है यूरिन में पेशाब जा पेशाब में आपको खून जाने लगता है, या लेटरिन के रास्ते खून जाने लगता है, या फिर जो है महिलाओं में अगर ये है पर वेजाइनम ब्लीडिंग की कंप्लेन होती है, तो इन सब सिम्टम्स को इग्नोर नहीं करना चाहिए। अगर कहीं पर भी शरीर में कोई भी गांठ है तो एक सिंपल सा प्रोसीजर होता है एफ एन ए सी, उसमें एक सुई से उस गांठ का पानी निकाल के उसकी जांच की जाती है। ये ये प्रोसीजर एफ एन ए सी ये कैंसर की अर्ली डायग्नोसिस, कैंसर की डायग्नोसिस में बहुत ही कारगर है। और एक जो दूसरी बीमारी हमारे देश में बहुत ज़्यादा है वो है ट्यूबरकुलोसिस, टीबी।
जी। टीबी।
तो एफएनएसी से हमें टीबी का भी पता चल जाता है और एफएनएसी से हमें कैंसर का भी पता चल जाता है। उसी तरह से महिलाओं में जो है क्या कहते हैं, योनि के कैंसर को बचाने के लिए महिला जो बच्चेदानी का मुंह का कैंसर होता है उसको के लिए पैप स्मीयर है जो कि वो जांच करानी चाहिए और उसको तीन चार साल में, तीस साल की उम्र के बाद तीन चार साल में एक बार उसको कराते रहना चाहिए।
जी। कैंसर। जी। जी।
हमें अर्ली डायग्नोसिस के लिए तो जागरूक बनने की बहुत।
तो क्या एक आम व्यक्ति को एक पैथोलॉजिस्ट के तौर पर आप क्या सलाह देना चाहेंगी कि उसको अपने जो बॉडी की पूरी जांच है वो कितने समय के अंतराल पर कराते रहना चाहिए?
देखिए, एक उम्र के बाद, कहते हैं चालीस साल के बाद हमें अपने खून की जांच और यूरिन की जांच ये रेगुलरली करानी चाहिए। साल में एक बार हमें उसको करा लेना चाहिए। उससे हमें अगर कोई भी खून की कमी हो रही है, एनीमिया हो रहा है, उसका पता चल जाता है। दूसरे बहुत सारे, जैसे कि अगर आप ब्लड में शुगर के लिए जांच कराते हैं तो आपको डायबिटीज़ का पता चल सकता है, जो कि चालीस की उम्र के बाद यूजुअली जिन लोगों को, कुछ लोगों को होती है तो उसका पता चल सकता है। और किडनी फंक्शन टेस्ट से किडनी के का और लिवर फंक्शन टेस्ट से हमें लिवर की बीमारियों का, तो उससे हमें थोड़ा सा उससे हम उनको जल्दी पकड़ पाते हैं अगर हम रेगुलर जांचें कराते रहते हैं तो।
अगर हम बात करें स्वामी विवेकानंद सुभारती विश्वविद्यालय की, तो यहाँ पर जागरूकता के लिए, समाज के लिए आप क्या काम कर रहे हैं?
देखिए, मैं डॉक्टर हूँ और मुझे अपना ये प्रोफेशन, मुझे अपना प्रोफेशन इसीलिए बहुत ज़्यादा पसंद है कि इसमें इलाज के साथ-साथ हम जो करते हैं वो करते हैं सोसाइटी की में एजुकेशन देना, और उस तरह से एक मन को हमेशा संतुष्टि रहती है कि हम समाज के लिए भी कुछ कर पा रहे हैं। तो इसमें हमारी जो नेशनल मेडिकल कमीशन है उसने भी अभी जो किया है रिसेंटली, उन लोगों ने ये किया है कि हर मेडिकल स्टूडेंट को अपना पांच फैमिलीज़ को एक ढंग से अडॉप्ट करना है, जिस this is called family adoption programme. वो बच्चे जो एमबीबीएस के वो जो स्टूडेंट्स हैं वो उन पांच फैमिली का एक हिस्सा बनेंगे और उससे उनको पता चलेगा कि ऐसे हमारे कौन से सोशल फैक्टर्स हैं, ऐसे कौन से एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं जो कि उन पांच पांच फैमिलीज़ में बीमारी का कारण बनते हैं।
जी।
अब क्योंकि इस तरह से ये कांटेक्ट रहेगा उन बच्चों का तो वो उन बच, उन फैमिलीज़ को एजुकेट भी करेंगे। वो जो देखेंगे कि हाँ इस फैक्टर से ये बीमारी हो रही है या इनके खान पान में इस चीज़ की कमी है जिससे कोई आ, किसी को विटामिन बच्चे को विटामिन की कमी हो रही है, विटामिन डी की कमी हो रही है या एनीमिया हो रहा है, तो वो उन सारे उन सारे एरिया में उन फैमिलीज़ को एजुकेट करेंगे। तो हमारे हमारे सुभारती मेडिकल कॉलेज के बच्चों ने भी उसी तरह से वो हर बच्चे को पाँच पाँच फैमिलीज़ फैमिलीज़ अडॉप्ट की हैं। तो ये तो है जो कि हम कर रहे हैं अपने एनएमसी की गाइडलाइंस पे।
एनएमसी जी।
उसके अलावा हम लोगों के मेडिकल कॉलेज उसमें बहुत सारे जो है नुक्कड़ नाटक हम लोग कराते रहते हैं।
जी।
नुक्कड़ नाटक जैसे हैंड हाइजीन के ऊपर हाथों को किस तरह से धोना चाहिए या फिर हमें ब्लड बैंकिंग पे कि हमें ब्लड एक जनरल अवेयरनेस के लिए कि खून को दान करने से, रक्तदान से खून की कमी नहीं होती है, तो सबको प्रमोट करने के लिए।
जी।
और उसके अलावा बहुत सारे डिजीज़ेस एड्स से रिलेटेड नुक्कड़ नाटक हम लोग यूनिवर्सिटी में, हॉस्पिटल में और इस कैंपस के बाहर भी कराते रहते हैं बच्चों से।
जी।
बहुत सारे कैंप्स लगते हैं, बहुत सारे कैंप्स हैं, स्कूल्स में लगते हैं, हमारे जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर हैं उसके आसपास लगते हैं।
जी।
तो वो सारे आ, ये सोशल वर्क इस तरह से सोसाइटी से हम लोग अपना जुड़ाव बनाए रखते हैं।
एक पैथोलॉजिस्ट के तौर पर अगर आज का युवा अपना भविष्य बनाना चाहे तो उसके लिए हमारे देश में कितनी संभावनाएँ हैं?
पैथोलॉजिस्ट के तौर पे आप एमबीबीएस बच्चे की बात कर रहे हैं ना?
जी।
नहीं तो पैथोलॉजी तो बहुत अच्छी ब्रांच है और I love my branch. Pathology की सबसे खूबसूरत बात यह है कि ये एक ऐसी ब्रांच है जो हर किसी से जुड़ी है। अगर किसी को हड्डी की परेशानी है तो उसको भी डायग्नोसिस पैथोलॉजिस्ट बनाएगा, खून की परेशानी है, खून की कोई बीमारी है तो वो भी डायग्नोसिस पैथोलॉजिस्ट बनाएगा, अगर लिवर की बीमारी है तो वो भी पैथोलॉजिस्ट बनाएगा। तो संभावनाएं तो बहुत ज़्यादा है। दूसरा जो देखिए मेडिकल साइंस में हमेशा नई नई चीज़ें जुड़ती रहती हैं, नई नई टेक्नोलॉजीज़ आती रहती हैं और बीमारियों के नए नए कारण का पता चलता रहता है। तो इस फील्ड में तो बहुत ज़्यादा स्कोप है।
सुभारती विश्वविद्यालय, स्वामी विवेकानंद Subharti विश्वविद्यालय मेरठ अपने कर्मचारियों, फैकल्टी मेंबर्स और स्टूडेंट्स के लिए स्वास्थ्य के क्षेत्र में किस तरीके के काम कर रहा है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
सुभारती अस्पताल जो है, छत्रपति शिवाजी सुभारती अस्पताल, उसमें हर एक नई टेक्नोलॉजी को आ, को अभी टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जा रहा है। इस रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में अभी एक नया एमआरआई की मशीन लगी है, एक नई जो कि बिल्कुल बिल्कुल नई टेक्नोलॉजी पर है। और सुभारती में हम जो कर्मचारी हैं, बच्चे हैं, उन सब के लिए जो है डिस्काउंटेड स्कीम्स हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट भी बहुत सारे किए जाते हैं, चीज़ें की जाती हैं। और जो सोसाइटी का वीकर सेक्शन है उसमें उसके लिए भी बहुत सारे इलाज मुफ्त किए जाते हैं। और सुभारती अस्पताल का ये जो है मोटो है कि कोई भी इंसान, कोई भी व्यक्ति को इलाज इस वजह से नहीं मिलना से कोई भी व्यक्ति इस वजह से इलाज से वंचित नहीं रहना चाहिए कि उसके पास पैसे नहीं हैं। तो इस तरह की स्कीम की जा चलाई जाती हैं और ऐसे लोगों का बहुत को बहुत सहयोग दिया जाता है एक हेल्थ स्टेटस को अटेन करने में।
मैम, एक डॉक्टर के तौर पर समाज के लिए, युवाओं के लिए एक संदेश जिसमें कि आप एक डॉक्टर की भी भूमिका में हो और एक शिक्षक के तौर पर भी, आप क्या संदेश देना चाहेंगी?
देखिए, एक तो मैंने बताया कि संतुलित आहार, ठीक है, भरपूर नींद, उसके अलावा एक तनाव मुक्त मस्तिष्क। ये मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ कि ये जो तीसरी चीज़ है ये थोड़ा मुश्किल है, लेकिन तनाव क्या होता है, छोटी छोटी चीज़ों का, छोटे छोटे बातों का जो तनाव है उसको हमें नहीं लेना चाहिए। आ, एक बार मैं एक वर्कशॉप अटेंड कर रही थी तो उसमें एक स्पीकर थे, उन्होंने एक बहुत अच्छी बात की थी कि जो पहले ज़माने में तनाव होता था वो ये होता था कि हमारे सामने शेर आ गया तो हमें तनाव हुआ, और अब अब हमें कितनी छोटी छोटी चीज़ों पे हम वो करते हैं, बारिश हो रही है कैसे जाएंगे, बारिश अपनी प्रकृति है, उसके तो सारे मौसम आएंगे जाएंगे, उसमें कैसा तनाव। तो छोटी छोटी चीज़ों के तनाव से हमें बचना चाहिए। और दूसरा, इंटरनेट पे बहुत सारे सारा ज्ञान हमें उपलब्ध है, लेकिन स्पेशली फॉर मेडिकल फील्ड मैं आप लोगों को कहना चाहूँगी कि हम लोग जो डॉक्टर्स हैं, चाहे कि फिर से मैं कहूँगी, चाहे किसी भी मेडिसिन में है, एलोपैथी, आयुर्वेदिक या फिर यूनानी या जो भी, उसमें बहुत सालों की कड़ी मेहनत से पढ़ाई करके हमें वो ज्ञान मिलता है और वो ज्ञान किसी को भी इंटरनेट से नहीं मिल सकता है। तो आपको अगर कोई भी परेशानी है, आप डॉक्टर के पास जाइए, डॉक्टर की सलाह लीजिए और उसके बाद दवाइयाँ लीजिए।
अपने आप जाके सेल्फ मेडिकेशन मत करिए, अपने आप जाके दवाइयाँ मत लीजिए, क्योंकि हमें पता है, हम जब एक डॉक्टर दवाई लिखता है उससे पता है उसके मरीज़ को क्या बीमारी है, उसके मरीज़ का किस तरह का स्ट्रक्चर है। आपके किसी एक छोटे से बताए लक्षण से हमें समझ में आ जाता है कि आपको ये दवाई नहीं देनी है, पर ये आप खुद नहीं जज कर पाएंगे। तो जो सेल्फ मेडिकेशन है उसको बहुत अवॉइड, उसको अवॉइड करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए। साथ में इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए अपने थोड़ा सा विटामिन सी और फल, सब्जियां, इन सबको अपने आहार में शामिल करें।
तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे Subharti Diary के एक नए एपिसोड, नए विषय, नए अतिथि के साथ। तब तक आप हमारे इस चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल का आइकन भी दबाएं जिससे कि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद।